हमीर पुलिस ने मुख्विर की सूचना पड़ दविश देते हुए ये कवेद तमंचा बनाने वाली फैक्टरी का खुलासा किया है इस कारवाई में दो आरोपियों को भी पुलिस ने गरपतार किया है मामला उत्तर पुर्देश के जनपद हमीर पुर के जरिया थाने के अंतरगर इटालिया गाओं का है जहां मुख्विर की सूचना मिली थी कि यहां अवैद असलहा बना कर दूसरे छेतरों में सप्लाई किये जाते हैं जिस पर जरिया थाने प्रबारी रामजीत गौड के निर्देशन में जरिया थाने की पुलिस टीम ने मुख्विर की सटीक सूचना पर रात्री लगबग एक बजे इटालिया वाजा से इसलामपूर रोड पर पानी की टंकी के पास बने खंडहर में छापा मारा जहां पर तीन व्यक्ति आग की भट्टी लगा कर अब एक तमंचा बनाने का काम कर रहे थे पुलिस में पूरे खंडहर की घेराबंदी करके बदमासों को घेर लिया लेकिन एक बदमास पुलिस को चक्मा दे कर भागने में सफलो गया जबकि दो को पकड़ने में पुलिस को सफलता मिल गई पकड़ गया आरोपी लक्षमी प्रसाद, पुत्र बद्री लोदी और दूसरा मूलचंद्र पुत्र शिप सिंग निवासी इसलामपूर है जबकि कल्लू सिंग भागने में काम्याब रहा है आरोपियों के पास से एक 315 बोर का तमंचा वा अर्द निर्वित तमंचा और राइफल के साथ हत्यार बनाने के उपकरण भी बरामत किये गए हैं असलाहा और क्या-क्या उपकरण मिला है एक बनी जाने और एक बाग और पंखा नहाई वस्त और तूपूर को मनलक्सामा सके लेतियत बगएरा आज रात में स्ट्टर साहब के जोड़ साहब निकले ते अपने हमारा आयोक साथ कसमें तो टैलिया बाजार रोड से इसलामपूर के राते पाई टंकी है उसी पार खंधार में कुछ इनको लगा कुछ लोग हम मौजूद हैं तो वह लोग पकड़े गए थे और उनके पास पार रंगे हाथ पकड़े गए और पूरे असलाय बनाने की फैक्टरी के जितने भी क्यूब्मेंट उसमें होते हैं नियाए यह गरम करने घावा करने परिसर मशीन है और उसकी जिसमें वो कसके काड़ते हैं रिती है छे निया तमाव से बराबत है नियूज बीके के लिए हमेर पूर से मोहमद मुक्तार की रिपोर्ट